हेलो दोस्तों, November 10 को कुछ कंपनियों ने DIVIDEND डिक्लेयर किया हुआ है, तो इनके बारे में दोस्तों वीडियो में बात करेंगे। छोटा सा वीडियो रहेगा लेकिन फुल इंफॉर्मेशन के साथ रहेगा। तो पहली कंपनी जिसने DIVIDEND डिक्लेयर किया है वो है राइट्स रेलवे कंपनी है। 383 का अभी शेयर प्राइस है, फोर रुपीज फिफ्टी पैसे का, साढ़े चार रुपए का DIVIDEND डिक्लेयर किया है राइट्स ने। और रिकॉर्ड डेट भी जान लीजिए, November 18 की रिकॉर्ड डेट है। राइट्स का DIVIDEND इसीलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए थे तो उन्होंने चार रुपए का DIVIDEND डिक्लेयर किया था। तो टोटल ऑलरेडी अभी तो छह महीने ही एक्चुअली में अगर आप देखें दो क्वार्टर ही हुए हैं, तो दोनों क्वार्टर को मिलाकर ही साढ़े आठ रुपए का DIVIDEND राइट्स की तरफ से आता हुआ इन्वेस्टर्स को दिख रहा है। तो पहली कंपनी राइट्स, दूसरी कंपनी है पावर फाइनेंस। दोस्तों एक सौ सोलह रुपए से थोड़ा ज्यादा शेयर प्राइस है, तीन रुपए का DIVIDEND power finance की तरफ से आता हुआ नजर में आ रहा है। और 25 November नोट करके रखिए, ये रिकॉर्ड डेट है। और जो DIVIDEND का पेमेंट है दिसंबर 9 या उससे पहले हो जाएगा। सिमिलरली राइट्स की तरह ही power finance का भी ये दूसरा DIVIDEND है इस फाइनेंशियल ईयर में, क्योंकि जब क्वार्टर वन के जब रिजल्ट्स आए थे तो उन्होंने उसके बाद टू रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसे का DIVIDEND डिक्लेयर किया था। तो तीन रुपया अभी वाला और फिर दो रुपया पच्चीस, तो पांच रुपए पच्चीस पैसे तो ऑलरेडी जो इन्वेस्टर्स हैं अगर आप एलिजिबल हो रहे हैं तो जो DIVIDEND है इस फाइनेंशियल ईयर में मिलता हुआ नजर में आ रहा है। दोस्तों बहुत सारे DIVIDEND अभी आ रहे हैं तो एक एक पर वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो इसीलिए जो हमारा Telegram ग्रुप है जिसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको अप टू डेट इंफॉर्मेशन जल्दी जल्दी मिलती भी रहे। दोस्तों अब तीसरा नाम है ऑयल इंडिया। 196 का शेयर प्राइस है, साढ़े चार रुपए का DIVIDEND उन्होंने डिक्लेयर किया जा किया है। उम्मीद की जा रही थी अच्छा खासा DIVIDEND यहां पर होगा, लेकिन साढ़े चार रुपए का DIVIDEND है और 22 November है रिकॉर्ड डेट ऑयल इंडिया की तरफ से। फिर Cochin shipyard बहुत ही अच्छा रनअप, पिछले मैं दो महीने ही कहूंगा, दो महीनों में ही 584 का शेयर प्राइस है और सात रुपए का DIVIDEND Cochin shipyard की तरफ से डिक्लेयर होता हुआ नजर में आ रहा है। 22 November नोट करके रखिए, ये Cochin shipyard के रिकॉर्ड डेट है। फिर एक और कंपनी mazagon dock डिफेंस से जो, जो जहाज है वहां पर Cochin shipyard भी है, वहां पर mazagon dock भी है, उन्होंने नौ रुपए दस पैसे का DIVIDEND डिक्लेयर किया हुआ है 10 November को, और उन्होंने भी जो रिकॉर्ड डेट रखी है वो है 22 November की दोस्तों। फिर page industries 48,550 का शेयर प्राइस है, एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा हुआ है, सेवेंटी रुपीस का DIVIDEND डिक्लेयर किया हुआ है, 18 November रिकॉर्ड डेट है और पेमेंट दिसंबर 9 या उससे पहले हो जाएगा। उन्होंने अगस्त में क्वार्टर वन के रिजल्ट के समय डिक्लेयर किया था DIVIDEND साठ रुपए का, तो टोटल 130 रुपीस का DIVIDEND page industries की तरफ से आता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप ओवरऑल स्कीम में देखें लगभग पचास हजार के पास शेयर प्राइस है, वन थर्टी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनको जो सबसे बड़ा जो, अ, page industries से जो प्राइस मिला है वो है बहुत ही अच्छा कैपिटल एप्रिसिएशन। तो खैर अभी तो कुछ नाम आए हुए हैं, बहुत सारे नाम आएंगे। Telegram ग्रुप को दोस्तों ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपके जो भी नए नाम आते रहे मैं आपको अपडेट करता रहूं। धन्यवाद आपके समय के लिए। Thank you दोस्तों।